असलाम आपको नाजरीन आप देख रहे हैं प्रोग्राम कानून और अवाम मैं हूँ आपके साथ एश्रम सरीव आज हमारे स्टोडियो में जो केस्ट मुझूद हैं वो तुसीफ जादा खान जो के बहुत अज़े हैं और जो ने बहुत सी कानूनी किताबे भी लिखी हैं आज हम इनसे जानेंगे क्राइस चर्च के बारे में और बाइस एबी के बारे में जी सर्भ मैं आपको वेल्कम करते हो हमारे प्रोग्राम में और मैं आपके राये जाना चाहते हूई एक कानूनी राये जाना चाहते हूँ जो क्राइस चर्च का मामला हुआ ह्जो वहाँ पर शूटिंग हुई है इस बारे में और बा Irish एबी के बारे में आपकी कानूनी राए क्या है? देखें, सबसे पहले मैं आता हूँ क्राइस चर्च मॉस्क के बारे में न्यूजिलेंड में वाकिया है, 15 मार्च 2019 को ये वकुवा पेश आता है जिसमें जुम्हे के रोज एक बच के 40 मिन पे अल्नूर मॉस्क न्यूजिलेंड में वहाँ पर एक शूटिंग होती है, जिसमें बहुत से मुस्लमानों को शहीद कर दिया जाता है और जो शहीद करने वाला है वो तैसित कर दी कहलाता है उसके अंदर कोई उसका किसी मज़र से कोई तालब नहीं है जो कि वह स्टेडी नेशनल भी था अब इस पे जो कानूनी जो नुक्ते नगाब मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वो यह कि क्या उसको अगर ट्रैल करती है कोट ट्रैल करने के बाद उसको मैकसİमम कन्फिशन क्या कर सकती है और उसको मैकसिमम पनल्टी क्या कर सकती है यह मैं बात जो से वाजा करना चाहता हूँ कि अगरचे नियूजरलेंड के कानूनr के मताबेक नियूजरलेंड में कोई मुर्डर करतीर जाता है तो वहां पर death penalty नहीं है यह उनके कानून के मताबिक है Crime SEP 1961 उनका कानून है जो उन पर लग होता है उन्होंने 1989 बे अपनी जितनी भी punishments थी जो के death penalty से relevant थी वो सारी के सारी उन्होंने रिपील कर दी थी और maximum imprisonment वहाँ पर है imprisonment for life उसको उमर कैदी जा सकती है आप तो लगते है कि इसको बस उमर कैदी होगी इस मुझे को इसमें यह है कि जो लेजिसलेचर है जो कानून है वहाँ का तो जब उसको डबल ट्रायल नहीं किया जा सकता है उसको डबल कन्विक्शन भी नहीं की जा सकती चुँके उसको उसकी जो maximum punishment है वो death penalty है इस पे मैं थोड़ा सा वाज़ाई यह करना चाहता हूँ कि जो कि एक state है state law होती है हमेशा majority के पर डिपन करती है तो जो majority है वहाँ की वो उनके मजब के असाफसे देखते हैं अगर से kristianity वहाँ पे majority है तो उनका state law भी christians के मताबक उन्होंने डिजाइन किया है मतलब अगर अगर महां पे को कि डिसी का मुर्डल करता तो अगर तो किसी का रिलीक्षाalyst कैमरा रहा हम बाता है गूर आँ हो और मैसके शूटऑ का रहा लूजा पर इसमें जो एक नुकता जुटऑ एसकया रहा रहा हूंु तो जो मुसलमान के मतलब के मतलब तो मुसलमान क जो कानून है वो बिशक ट्रेहल अपने चानून के मत опыт करें, जो नीज़िलेन का अपना कानून है उसके मुदाबिक जो उसकी कोर्स है उसके क्रृम करें उसके एविडंस आ क्रहाना कि जो मतलब के उजभ क्रवजब करने लिए उसमें अगर ची दादरसी करते ही च мозिलिम्स जिनके लोहिकिन जो के शहीड हो चुकी है अगर उनकी दादरसी करने हैं तो उनके कानून के मतबग करें पीनलाीज करने नंके कानून के मतबग करें अच्छा हिए यहां पर अपने लोहिकीन की बात किया है तो मैं आपसे क्युस्झन करूँगे कि इस मुल्जें कि लाकिई को क्या इसे फैमिली को क्या रिलिफ मिल सकता है आप इसमें देखें माँकर वो मुल्जम को मिल सकती है इस के अंदर वो इस सिर्फ ही है कि उसको आप उमर कैद दे सकते हैं इससे जाद उसके कोई प्रैलिटी नहीं है क्योंकि उनके लिजिसलेशर में लिखा हुए है यह उनका लौ है उनका कानून है इसके अंदर जो चीज हमने एक पॉइंट आउट हम कर है वो यह है कि अगर्चे आपने उसको पीनलाइज करना है तो दादर सी उसकी उनी चाहिए जिसके लवाही किन गए है बिल्कुल वो कम्यूनिटी कोंसी है वो माइनोरिटी है वो मॉसलमान है मुसलमान का कानून है ठीक है उसके कानून में एक हार्शनस है तो एक जगा पे हमदर्दी भी है. हार्षनेस अगर आप देखें, वो इस सेंस में है कि मेहाँ पर किसास का कानून मुजूद है. अदले का बदला. अगर आपने मुर्डर किया है तो आपको भी बदले में आपने आपको कतल करना पड़ेगा. वो स्टेट की जिम्हदारी है, स्टेट उसको ट्रैल करेगी और वो उसको स्टेट फांसी देगी. ठीक है. और दूसी तरफ, इस्लामिक लागा के अंदर, एक तरफ हमदर्दी का कानून भी है, कि अगर आप अल्ला की नजा के हाथे उसको माफ करना चाते हैं, तो आप दियत की माउंट पे कर, मतलब वसूल कर सकते हैं, दियत की माउंट है, कमपसेशन हैं, वो भी ये दूनो किया जाएगा, तो वो मैक्सिमम लाइफ इंप्रियर्मेंट इसके पास उसकी पनल्टी है, जो कि फिर, मतलब कि चोदा साल, दा साल बाद वापस बार आजाएगा, और उनके पास थियूरी भी है, रिफॉर्मेटिव थियूरी है, अगर वो लगा दे उसके उपर, तो उसक से पूछना चाहूंगी कि कुछ दो दिनों से जो एड़ोकेशन ने एहतजाज किया हुए, आखिर इसके मीचे वज़ा क्या है, और बाइस-एबी अखिर है क्या, देखें, बाइस-एबी प्रोविजियन है, जो कि कोड ओफ करिनली प्रोसिजर में, लेजिसलेशर ने अरच कोड के पास आता है, और कोड इसको डेलेट करती थी क्ये ऑफैस मेड़ोड होता है, आप यसको ऑपर कानूनी कार्वी करें। यह offense ने भी made out होता है, इसमें दो offenses होते हैं, मैं ब्जाथ करता है। offense होते हैं, comombisible offense होते हैं, अक non-cognosable offense होते हैं, comombisible offense में यह होता है कि FIR काटना लाजमी है। अगर चे non-cognosable उसमें FIR काटना लाजमी नहीं है। ठीक है लेकिन अगरचे एप्लिकेशन आ जाती है तो दोनों सूरत में पुलीस वाले मतलका थाने वाले वो उस पे पाबंद है के कानूनी कारवई करें ठीक है अगरचे कोग्सिपल अफैस बनते है अफ़ आई आर काटे अगर नहीं बनता तो उस पे रिपोर्ट करें मतलका म पालिसी के तहट इस पर एक इमबार्गो लगा दिया गया और वो यह है कि अगरचे एस एचो कारवई नहीं करता तो आप एस पी के पास जाएंगे आखिर क्यों नहीं करता है सेचो कारवई इस पे मुखलिफ एस एचो जो से है वो पहले इंक्वारी करते हैं मैडर की और पेंडिंग पड़े रहते हैं मामला दोनों पार्टीज को तलब करते हैं और की कोशिश होती है कि आर्बीडरेशन के जरीए मामला कर लिया जाया है बाद अपर भीडरेशन के जरीए मामला हल नहीं होता तो उस पर फिर वो फैक्स देखते है कि क्या ये कोविंजबल है बाद पकड़ दकड़ का मामला शुरू हो जाता है, इन्वेस्टिगेशन शुरू हो जाती है, ट्रैल परसीजर स्टार्ड कर लिया जाता है इसके बाद, अब जब S.P. को इसमें इन्वाल्व कर दिया गिया है, सुप्रीम जुडिशन पॉलिसी के तहत, उसमें वुकला की र है कि कानून की तश्री करना, यह नहीं कि कानून के उपर वो लेजिसलेट कर जाए, इसलिए वुकला स्रापा इहतजाज है इस बात के उपर, कि जो कानून है वो यही है कि S.H.O. के पास सिर्फ अथौरिटी है कि वो F.I.R. दे सकता है, अगर्चे S.H.O. F.I.R. नहीं दे पेसी केसे में दिलेज नहीं आरे हैं, क्योंकि बहुत लोंग टाम परसीजर अरे हैं कि इससे केसे केस डिले. Siz K.O.F.I.R. अ पराग्ड डेले से नहीं है के दोनन खेले है और अपके एप्रिकेशन पर कोई कारवई नही नहीं हो रही तो फिर आप कोर्ट से रजू करते थे थूर 22 एपी यह जो प्रोविजन है और कोर्ट वहाँ पर देखती थी कि हाँ आया कि यह ओफेंस मेड ओट हो रहा है तो वो सबसे पहले इसमें भी आपको थोड़ा सा वाज़ करता जो लूग इसमें एक यह था कि जब कोर्ट के पास आते थे फोरी कॉल करने के बाद दोनों पार्टिस उसमें बैस करती थी उसमें फिर जो जिस्टिस उपीस है वो अपने जुडिशिल माइंड अप्लाय करके डिरेट करते थी मतलब कि एक प्रोपर रेमेडी थी जो चाल रही थी जिसको सुप्रीम कोट ने भी अपने फूल मैश ने भी उ आदमी के पास एक ही प्लैटफॉम है वो अदलिया का प्लैटफॉम है अगर्चे उसके अंदर किसी किसम का भी कोई ऐसा हर्बा अपना लिया जाए कि अदलिया तक पहुचने में तखीर हो जाएं तो यह जो से अवाम के लिए पचीदिया पैदा करता है तो अदलिया की र मुख़े पे मुझूद है और अदलिया का काम ही यही है कि दोनों पार्टी इसको सुनना और कानून के मताबिक फैसला करना है अर बाइस अपि जो है वो कानून साज़ी को बहतर करेगा या जो पुलीस है उनकी कारकरज़गी को बहतर करेगा देखें जो बाइस अपिए इ direction ले सकती है कि पुलीस को पाबंद किया जाए कि ये काम करना आपका फर्ज है और आप ये काम करें मतलब बाइस A.B. जो है वो पुलीस वालों को उनकी duty समझाने के लिए प्रॉपरली बताने के लिए है कि आप क्या करें और क्या नहीं जी आप ऐसे कह सकते हैं कि पुलीस वालों को अगर्चे अपनी जिम्मदारियों से वो बागते हैं तो बाइस A.B. के तहते हैं और हम उसे कोड से आप सोबीडियनस भी कह सकते हैं उस पह कोड़ आपर करती यह करती थी कि इनकी सेलरी ही टैज कर लेती थी यह सेलरी होती थी यह कारवविप टालब कि पर लेती है। इसेटुर्टंप करूट़ती थी हाईर आपो ref philosoph को कि यहां पर वहार पर खड़े हो जाते हैं जहां पर भी कार्सिटिविशन की हलाव वर्जी है ठीक हो गया इसके साथ ही हम अपने प्रोग्राम को एक्तम पे अक दाब लेकर जाएंगे तौसीर जिर्जादाखान का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने अपने राय पेश की क्राइस्ट चर्च के हवाले से कि उस क्रिमिनल को पाकिस्तानी के कानून के मताबिक सजा होनी चाहिए क्योंके देथ के मुकाबले में देथ ही होगी ठीक है और उन्होंने पर बाइस एबी के बारे में भी पेश किया किया एक आहम आदमी के लिए एक कहां तक कानून क्या किया जा सकते है जहां पर इसको बहतर ही लई जा सके इसके साथ ही हम सुलीम को इजाज़त दीजेगा और देख से लिगा प्रोग्राम कानून और आवा झाल